अगेन अब आपके सी ई ओ बहुत एक्साइटेड है इस इवेंट को ले लेके, सो उनका साथ दीजिए। हम हम वर्चुअल देखेंगे, जिनको बुलाया गया है that's good, जिनको नहीं बुलाया वो भी सही है। ब्रॉड माइंडेड हो जाइए थोड़ा सा, ओके। हम वर्चुअल देखेंगे, बिल्कुल देख, सारा दुनिया देखने वाली वर्चुअल, चौदह के चौदह लाख फाउंडर देखने वाले हैं उसको virtual, okay. So stay tune, बहुत अच्छा कुछ सोचा गया है एंड जस्ट ऑथेंटिक रहिए और सही इन्फॉर्मेशन लेते रहिए। हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है uh, कि जब मैंने ऐश को बोला कि ऐश ऐसा कुछ करना है, कुछ uh, जो दिखाना है वहां पे, बेसिकली फर्स्ट टाइम uh, इस दुनिया को, फर्स्ट टाइम हमारे founders one point four million founders को, uh, तो वो इसके लिए एग्री हुए, ओके, uh, जो फर्स्ट टाइम दिखेगा, ओके। uh, तो ये बहुत गर्व की बात है हमारे इंडियंस के लिए। बेसिक जैसे मैंने पहले कहा कि आ, आ, मैं वैल्यू बनाता रहूंगा इंडिया की, नो मैटर what, okay, जैसे भी हो आ, आ, कि वैल्यू बनाएंगे। वो वैल्यू इसलिए बनाने की यस हम इंडिया के किसी चीज में आ, कुछ चीज ऐश दिखाने वाले हैं, तो वो एक वैल्यू इंडिया की ही बनती है साथ में, ओके। तो इसीलिए वो हमेशा मेरा रहता है कि यस यहाँ पे अगर हम कुछ लोगों को अच्छा दिखा दें हम अपने सेशन में, और ऐश आके कुछ उस चीज को जो दुनिया शायद देखना चाहती है उसको दिखा दें थोड़ा से उसके ग्लिम्पसेस, तो I think वो हमारे सबके लिए, इंडियंस के लिए एक बहुत गर्व की बात होगी। और हमारा जो स्टेटस है वर्ल्ड लेवल में इंडिया के जो भी प्लेटफॉर्म का, वो और भी उसको चार चांद लगने चार चांद लगेंगे, ओके। तो इसीलिए हम हमेशा वर्क करते रहेंगे इंडिया के लिए, यूनाइटेड होके सारे के साथ सब लोग, और इंडिया को नई बुलंदियों तो हमेशा लेके जाते रहेंगे, ओके। ये कमिटमेंट है आप मेरी आपसे, और ऐश भी उस उसके लिए एग्री हुए हैं। सो स्टे ट्यून, ऐश आपको कुछ दिखाएंगे तो हम सबको अच्छा लगेगा। इसने कल फोन किया तो सबसे पहले उनकी बात क्या थी, India is on fire Gursminder, India is on fire. मैं कहा yes Ash, India is on fire. और और बड़ा एक अच्छी बात है कि ऐश सब कुछ देख रहे हैं, ओके। ये हमारे हमारे लिए गर्व की बात है इंडिया के लिए। और मुझे हमेशा ये होता है कि हम इंडिया को उस लेवल पे ले जाए ना, उस लेवल पे ले जाए कि जहाँ पे दुनिया देखे हम सबको कि यार चलो एक मौका मिला था हम सबको और हमने सबने मिलके हमने उस लेवल पे ले गए। तो ये मुझे इंतजार रहेगा ऐश का, नो डाउट हम सब मिलके करेंगे ये सारा कुछ, मुझे इतना मालूम है। एक एक आदमी की बस की बात नहीं है ये, ये सबके सब सबके सबके बस की बात है, ओके। आप सब लोग इतने डेडिकेशन से लगे रहते हो तो ये भी एक बहुत एक बड़ी बात है। Uh, मुझे मालूम है कितना मुश्किल है पैसे के बगैर जीना इंडिया में, और uh, कैसे आप लोग गुजारा कर रहे हो ये भी मुझे मालूम है, और ये ऐश को भी मालूम है। कल भी मैंने उनको बताया, बट वो उन्होंने कहा कि अच्छे दिन आने वाले हैं <laughs> ओके।